तो दोस्तों श्रीलंका में इस समय बहुत गंभीर स्थिति बनी हुई है। श्रीलंका इतिहास के सबसे बुरे इकोनॉमिक क्राइसिस को झेल रहा है और दोस्तों इतने नहीं बल्कि श्रीलंका में गृह युद्ध जैसी स्थिति पैदा हो गई है और लोग सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जिसकी वजह से सिक्योरिटी एजेंसीज को लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। अभी कुछ दिन पहले जब सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल होती हुई दिखाई दे रही थी तो पुलिस और सेना ने बिना वारंट के अरेस्ट और शूट एट साइट के ऑर्डर दे दिए थे। हालांकि दोस्तों श्रीलंका की सेना और पुलिस आम नागरिकों को कंट्रोल करने में नाकाम रही है। वहीं दोस्तों कल भीड़ ने पुलिस के सामने श्रीलंका के प्रधानमंत्री Mahindra Rajpakshe के खानदानी घर में आग लगा दी थी और यहाँ तक कि Mahindra Rajpakshe सरकार को समर्थन देने वाले सभी विधायक और सांसदों को सड़क पर दौड़ा दौड़ा कर मारा पीटा गया। इस घटना के बाद श्रीलंका में सभी एमपी और एमएलए अंडरग्राउंड हो गए और ये मिनिस्टर या सपोर्टर देश छोड़कर विदेश न भाग जाएं, इसको सुनिश्चित करने के लिए सभी प्रदर्शनकारियों ने एयरपोर्ट तक जाने वाली सड़कों को ब्लॉक कर दिया और चेकपोस्ट बनाकर जाने वाले लोगों की तलाशी ली जा रही है और जो भी लोग एयरपोर्ट पर आए उनकी तलाशी ली जा रही है ताकि कोई भी मंत्री या सपोर्टर देश छोड़कर न भाग जाए। इतने विरोध के बाद Mahindra Rajpakshe ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया, जिसके बाद वो श्रीलंकन नेवी के एक बेस में जाकर छुप गए। लेकिन दोस्तों वो वहाँ पर भी सेफ नहीं है क्योंकि प्रदर्शनकारियों ने इस पूरे नेवल बेस को चारों तरफ से घेर लिया था और उसके अंदर घुसने की कोशिश भी कर रहे थे। वहीं दोस्तों श्रीलंका में किसी भी वक्त स्थिति आउट ऑफ कंट्रोल हो सकती है क्योंकि वहाँ की सिक्योरिटी एजेंसी लोगों को सही से कंट्रोल नहीं कर पा रही और शांति व्यवस्था को स्थापित करने में पूरी तरह से फेल रही है, जिसके चलते दोस्तों श्रीलंका में एक खबर फैलने लगी है कि श्रीलंका की सरकार ने भारत से मदद मांगी है कि भारत अपने सैनिकों को श्रीलंका में उतारे और वहां पर गृह युद्ध होने से रोके। वहीं श्रीलंका में इस तरह की खबरें बहुत तेज़ी से फैल रही थी, जिसमें क्लेम किया जा रहा था कि इंडियन आर्मी श्रीलंका में घुस जाएगी और करंट गवर्नमेंट की मदद करेगी। वहीं दोस्तों भारत ने इससे पहले कुछ हफ्ते पहले श्रीलंका की मदद के लिए 3.5 बिलियन डॉलर खर्च किए थे, जिसमें श्रीलंका को दवाइयाँ, गेहूँ, चावल और डीजल भेजा था। लेकिन भारत की मदद को श्रीलंका के आम नागरिक इस तरह से देख रहे थे कि इंडिया Mahindra Rajpakshe को सपोर्ट कर रहा है, जबकि श्रीलंका के लोग अपनी हालत के जिम्मेदार राजपक्षे को मानते हैं। वहीं दोस्तों कुछ अफवाह ये भी फैल रही है कि Mahindra Rajpakshe ने इस्तीफा देने के बाद भारत में शरण ले ली और दोस्तों इस तरह श्रीलंका में एंटी इंडिया सेंटीमेंट बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। ऐसे में श्रीलंका में एंटी इंडिया सेंटीमेंट न बढ़ सके, इसलिए भारत सरकार ने साफ किया कि भारत श्रीलंका के अंदर अपने सैनिकों को उतारने नहीं जा रहा। साथ ही इस तरह की न्यूज़ इंडियन गवर्नमेंट ने फेक बताया। साथ ही भारत ने कहा है कि भारत श्रीलंका के अंदर डेमोक्रेसी, स्टेबिलिटी और इकोनॉमी रिकवरी का पक्षधर है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।
अच्छा सुनो, चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बाद घंटी बजा देना ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। Thank you.